हेलो दोस्तों स्वागा थे आप सभी का एक नई वीडियो में और फ्रेंड्स आज संडे है छुट्टी है तो हम अपने छट पे घूम रहे थे तो यहां पास वाले छट पे कुछ बच्चे खेल रहे हैं तो यह पता नहीं कौन सा खेल खेल रहे हैं हमें भी नहीं पता है कौन चपपल वाला खेल साइद आपने कभी नहीं देखा होगा हमने भी कभी नहीं देखा इसलिए हम आपको दिखाते हैं कौन सा खेल खेल रहे हैं दोस्तों हम आपको चपपल वाला खेल दिखाएंगे पता नहीं कौन सा खेल है इसका नाम हमें नहीं पता है लेकिन यह तोट ऐसा और उसमें चपल रखे हैं और एक लड़का उसकी रखवाली कर रहा है वो वाला उसकी रखवाली कर रहा है चपल को और यह दोनों लोग निकाल रहे हैं उस चपल को यह पता नहीं कौन सा खेल है अभी नहीं पता है लेकिन देखिये कैसे खेल रहे हैं साइद गोले से चपल निकालना हो और यह दोनों लोग निकाल रहे हैं दोनों छोटे बच्चे एक उधर वाला और ये वाला और साइद अगर इसने उसको टच कर दिया हो तो वो साइद चोर हो जाएगा बीच में खड़े हो जाएगा यही प्रोसेस होगा इसका इसलिए वह मार रहा है देखो यही प्रोसेस सायद यही खेल होगा अब दिखाते हैं आपको कैसे निकाल रहे हैं एक रखवाली कर रहा है और यह खेल वहाँ भी उस वाले च्छत पे भी दो-तिन बच्चे खेल रहे हैं और अभी यहाँ पे चार-पांच बच्चे खेल रहे हैं अभी थोड़ी दर पहले तो लोग चले गए दो लोग बचे हैं तीन लोग यही खेल रहे हैं और इस खेल का हमने जाना इसके पूरे बारे में कि यह सारे चपल निकल जाएंगे तो एक चपल बचेगा तो वह चपल लेकर के जो लड़का बीच में खड़ा है उसको लो बीच में खड़ा होगा गोले के अंदर देखते हैं कब तक चपल निकालते हैं यह लोग और यहां भी यह चार-पांच बच्चे खेल रहे थे और दो-तीन लोग घर चले गए नीचे इसलिए निकल नहीं पा रहे हैं तो अगर चार-पांच होते तो जल्दी निकाल लेते ह और दो बच्चे को निए कि निकाल लोगे 30 अधे निकनालो निकालो पता नहीं कौँ सा खेल हैंगे नाम भी नहीं पता आ है लेकिन तुं लोगों प्र दिखा रहे हैं कौंशब Ariapu चपल चोर वाह क्या खेल है चपल चोर इसका नाम है दोस्तों हमने बच्चों से पूछा कि यह कौन सा खेल है तो लोगों ने बताया कि चपल चोर इस खेल का नाम है और सायद आपने यह नाम पहली बार सुना होगा खेल तो आप पहली बार देखी रहे हैं पर नाम भी आप लोगने पहली बार सुना होगा चपल चोर नाम